स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की कार्यपत्रक नंबर थर्टी थ्री, जो कि क्लास सेवन के लिए विषय आपका गणित है। डेट है जिसकी छब्बीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस। आप अपना नाम और अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। आज हम राशियों की तुलना करेंगे। प्रतिशत से हम अनुपात देखेंगे। जब कोई भाग अनुपात के रूप में दिया जाता है तो हम उन्हें प्रतिशत में परिवर्तित करते हैं। यदि पंद्रह मिठाइयों में मोनू को तीन मिठाइयाँ और सोनू को बारह मिठाइयाँ बांटना हो तो प्रत्येक को कितना प्रतिशत प्राप्त होगा? तो हम उसे निकालने के लिए मोनू को प्राप्त तीन मिठाई है कितने में से? पंद्रह में से गुणा कर देंगे सौ परसेंट, क्योंकि प्रतिशत निकालने के लिए हमें सौ से गुणा करना पड़ता है, तो हमारा बीस प्रतिशत आ जाएगा। सोनू को ऐसे करेंगे तो हमारा अस्सी प्रतिशत आ जाएगा। अब प्रतिशत के अनुसार वृद्धि या कमी, आइए एक निश्चित मात्रा में वृद्धि या कमी को प्रारंभिक राशि के उदाहरण के रूप में जानते हैं। एक देश में निरक्षर व्यक्तियों की संख्या दस वर्षों से डेढ़ लाख से घटकर सौ लाख हो गई है। कमी का प्रतिशत क्या है? तो मूल राशि यानी प्रारंभ में अनपढ़ व्यक्तियों की संख्या डेढ़ लाख है और राशि में परिवर्तन कितना हुआ? अनपढ़ व्यक्तियों की संख्या में कमी हुई, यानी डेढ़ से सौ हो गए, यानी पचास लाख कमी हो गई। इसलिए कमी का प्रतिशत क्या हो जाएगा? राशि में परिवर्तन बट्टे में मूल राशि गुणा हंड्रेड परसेंट, यानी राशि में परिवर्तन हमारा पचास लाख था और मूल राशि हमारी डेढ़ लाख थी और गुणा परसेंट निकालने के लिए तैंतीस बट एक बट्टे में तीन हमारा परसेंट आ जाएगा। अब जो हमारा खरीदना या बेचना होता है वो फैक्ट्री में होता है, फिर फैक्ट्री से दुकानदार, दुकानदार से ग्राहक। अब दुकानदार द्वारा खरीदे मूल्य को क्रय मूल्य यानी सीपी कहते हैं। दुकानदार जिस कीमत पर सामान बेचता है उसे विक्रय मूल्य कहते हैं। यानी अगर आपने एक शर्ट है उसे आपने एक सौ बीस रुपये उसकी उसका मूल्य एक सौ बीस रुपये है और दुकानदार ने आपको एक सौ पच्चीस रुपये में बेची, तो ये जो बे उसका मूल्य उसे सीपी कहते हैं, यानी क्रय मूल्य। और अगर उसने बेची इतने रुपए में तो उसे एसपी कहते हैं, यानी विक्रय मूल्य। अब यहाँ पे कुछ फॉर्मूले हैं। यदि एसपी हमारा बड़ा है और सीपी छोटा है तो लाभ होगा। एसपी यानी अगर आप देखिए सामान जब बेचा जा रहा है एक सौ पच्चीस रुपये का और वो एक सौ बीस का है तो एक सौ पच्चीस ज़्यादा है, यानी एसपी ज़्यादा है हमारा और सीपी छोटा है, तो हमें लाभ ही हो रहा है, पाँच रुपये का तो लाभ हो रहा है। तो और फॉर्मूला क्या होता है? एसपी माइनस सीपी, फार्मूला निकालने के लिए, यानी एक सौ पच्चीस में से एक सौ बीस माइनस करेंगे तब भी पाँच रुपये निकलेंगे फाइव। अगर हमारा सीपी और एसपी दोनों बराबर है, यानी ये भी एक सौ बीस है, ये भी एक सौ बीस ही है, यानी एक सौ बीस ही इसकी कॉस्ट है, एक सौ बीस में ही बेच दिया, तो ना ही लाभ हुआ ना ही हानि हुई, कुछ भी रुपए नहीं बचे। अब यहाँ पे हमें एक और बात बताई, अगर हमारा सीपी सीपी एक सौ बीस है और हमारा एसपी एक सौ पंद्रह है, यानी एक सौ बीस में हमने उसकी प्राइस है और एक सौ पंद्रह में बेची, यानी पाँच पाँच रुपये का घाटा हो गया, तो हानि हुई। और इसका फॉर्मूला है सीपी माइनस एसपी। अब निम्नलिखित कथनों के लिए हानि लाभ लिखें। एक सौ बीस रुपये में खरीदा गया फूलदान एक सौ आठ रुपये में बेचा जाता है, तो ये क्या हो गया? हानि हो गई। तो इसमें हानि हुई कितने रुपए की? बारह रुपये की। एक सौ बीस में खरीदा गया था और एक सौ आठ में बेचा गया।
पाँच सौ चालीस रुपये में बेची गई एक खिलौना कार चार सौ पचास रुपये में खरीदी गई, यानी पाँच सौ चालीस रुपये में बेची गई और चार सौ पचास में खरीदी। तो यहाँ पे आपको देखिए लाभ हुआ है, यानी चार सौ पचास में वो खरीदी गई थी और पाँच सौ चालीस में बेची, तो नब्बे रुपये का लाभ हुआ है। अब हज़ार रुपये में खरीदी गई एक साइकिल हज़ार रुपये में ही बेची गई, तो यहाँ पे आप देखिए ना लाभ हुआ, ना लाभ हुआ, ना हानि, ये आप लिख लेंगे। नेक्स्ट आपको दे रखा है इसमें लाभ या हानि की गणना प्रतिशत में भी की जाती है, की जा सकती है। लाभ और हानि दोनों सीपी पर निर्भर करते हैं। अब प्रश्न एक दे रखा है, एक वस्तु की कीमत पचास रुपये है, इसके बारह परसेंट के नुकसान के साथ बेचा जा गया था। एक वस्तु की कीमत पचास रुपये दे रखी है और बारह परसेंट उसका नुकसान हो गया, उसके साथ उसे बेचा गया। आपको विक्रय मूल्य ज्ञात करना है, तो क्रय मूल्य यानी सीपी हमारे पचास रुपये, हानि बारह परसेंट की हुई, तो एसपी निकालने के लिए सीपी माइनस हानि करेंगे। तो हानि निकालने के लिए सबसे पहले हम बारह परसेंट सी पी का करेंगे, सी पी हमारी पचास है तो पचास का बारह परसेंट करेंगे, बारह बट्टे में सौ गुणा पचास, तो छः आ जाएगा हमारा। तो सी पी हमारी कितनी थी पचास, हानि हमारी निकल गई छः, पचास में से छः घटाएंगे तो चौवालीस, यानी एस पी हमारी कितनी है चौवालीस रुपये में, चौवालीस रुपये में बेचा गया और उसकी कीमत पचास थी, तो छः रुपये का नुकसान यानी बारह परसेंट का नुकसान हो गया। दूसरा प्रश्न है, रूही ने नौ हज़ार रुपये में एक टीवी खरीदा, दो साल बाद उसने छः हज़ार रुपये में उसे बेच दिया। रूही के लिए लाभ या हानि की ज्ञात कीजिए। तो उसे हानि हुई तीन हज़ार रुपये की, आप देख सकते हैं नौ हज़ार में ख़रीदा, छः हज़ार में बेच दिया, तो सी पी हमारी नौ हज़ार हुई यानी कॉस्ट प्राइस उसका, और एस पी यानी उसने बेचा छः हज़ार रुपये में, तो हानि मिली उसे। अतः हानि निकालने के लिए C P minus S P करते हैं, नौ हज़ार में से छः हज़ार कटेंगे तो तीन हज़ार बचेगा। हानि का परसेंट निकालने के लिए हानि बट्टे में सी पी करते हैं, गुणा में सौ परसेंट, तीन हज़ार हानि, सी पी हमारी नौ हज़ार गुणा में हंड्रेड परसेंट करेंगे तो तैंतीस, एक बट्टे में तीन परसेंट हमारा आंसर आ जाएगा। अब अभ्यास कीजिए इन क्वेश्चंस को करके। पहला क्वेश्चन है, एक वस्तु को पाँच परसेंट के लाभ पर पाँच सौ चालीस रुपये में बेचा गया था, लाभ हुआ है, अब बेचा गया पाँच सौ चालीस में, तो इसका क्रय मूल्य यानी उसका असली प्राइस क्या है, तो आप इसका आंसर करेंगे। तो दिया है हमें जो भी मूल्य दे रखा है, विक्रय मूल्य दे रखा है वो पाँच सौ चालीस है, लाभ परसेंट हमारे पाँच परसेंट दे रखी है, तो क्रय मूल्य निकाला है, तो क्रय मूल्य का हमने सौ मान लिया, तो लाभ हमें कितना हुआ सौ का पाँच परसेंट यानी सौ गुणा पाँच बट्टे में सौ यानी पाँच रुपये का, तो विक्रय मूल्य कितना हो गया सौ प्लस पाँच यानी एक सौ पाँच रुपये। तो विक्रय मूल्य अगर हमारा एक सौ पाँच के लिए तो क्रय मूल्य हमारा सौ होगा, विक्रय मूल्य हमारा पाँच सौ चालीस है तो क्रय मूल्य हमारा सौ बट्टे में एक सौ पाँच गुणा में पाँच सौ चालीस, तो क्रय मूल्य हमारा पाँच सौ चौदह पॉइंट टू एट यानी five one four point two eight हमारा आंसर आ जाएगा। अब पाँच सौ चौदह में उसे खरीदी गई और बेची कितने गई पाँच सौ चालीस में, तो उसे कितना पाँच परसेंट का प्रॉफिट हुआ, तो ये हमें बताया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
एक दुकानदार ने तीन सौ पचहत्तर रुपये में कुर्सी खरीदी और उसे चार सौ रुपये में बेच दिया। दुकानदार का लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो उसने पच्चीस रुपये का लाभ हुआ, अब प्रतिशत में निकालना है। तो कुर्सी का क्रय मूल्य तीन सौ पचहत्तर है, कुर्सी का विक्रय मूल्य चार सौ रुपये है, तो लाभ हुआ उसे, यानी विक्रय मूल्य में से क्रय मूल्य माइनस करा तो पच्चीस रुपये का लाभ हुआ। तो लाभ परसेंट निकालना, लाभ में से लाभ बट्टे में क्रय मूल्य गुणा में सौ, तो लाभ हमारे पच्चीस रुपये का था, क्रय मूल्य तीन सौ पचहत्तर गुणा में सौ, तो हमारा बीस बट्टे में तीन परसेंट हमारा आंसर आ जाएगा। आप इसे कर लेंगे। आज की आपकी जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। I hope आपको अच्छे से वर्कशीट समझ आ गई होगी। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया और प्लीज़ तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching video, bye bye guys.